Hello everyone, welcome to Study IQ PCS. This is Manish Shrivastava. जैसा कि आपको पता है, रोजाना सुबह आठ बजे एक इंपॉर्टेंट सेशन लेकर मैं आता हूं जिसमें साइंस के अलग अलग टॉपिक्स को हम पढ़ते हैं। मंडे, ट्यूसडे, वेडनेसडे बायोलॉजी पढ़ लिया हमने, थर्सडे है आज और आज पढ़ेंगे हम physics. तो थर्सडे फ्राइडे जो है physics की क्लासेस होती हैं, सैटरडे को केमिस्ट्री पढ़ेंगे। तो देखा जाए तो हम लास्ट सेशन में क्या पढ़ रहे थे, वर्क energy पावर, एक बहुत ही इंपॉर्टेंट चैप्टर को हमने स्टार्ट किया था। तो इसमें हमने वर्क को कंप्लीट कर लिया था, वर्क हमारा कंप्लीट हो गया। इसके क्वेश्चंस भी मैंने आपको दिए थे, उन उन सेशंस को भी आप देख सकते हैं। आज हमारा फोकस होगा energy के ऊपर, जिसको हिंदी में कहा जाता है ऊर्जा। तो इसके बारे में आज अच्छे से देखेंगे, इसके जितने एस्पेक्ट्स हो सकते हैं उनको ध्यान से समझने की कोशिश करेंगे। तो energy पे फोकस करें उससे पहले अगर आप सोशल मीडिया हैंडल से मुझसे जुड़ना चाहते हैं तो इन सोशल मीडिया हैंडल्स पे मुझसे जुड़ सकते हैं। इस लेक्चर की पीडीएफ यहाँ से ले सकते हैं। तो होप ये चीज़ आपको क्लियर हुई होगी। तो हम बात कर रहे हैं किसकी, energy की। अब देखा जाए तो energy की बात करें तो भाई energy क्या है, तो energy होती है ऊर्जा। आपके अंदर भी हो सकती है energy. जब आप जो है किसी चीज़ के लिए बहुत ज़्यादा पैशनेट होते हैं तो आपकी energy लेवल अलग होता है। किसी चीज़ को अगर आपको अच्छी नहीं लग रही होती है तो वहाँ energy लेवल कम हो जाता है। ऐसी physics में भी एक चीज़ होती है जिसको ऊर्जा कहा जाता है। ऊर्जा मतलब energy. और energy क्या होती है कि अगर हम किसी काम को करना चाहते हैं तो उस काम को करने की जो क्षमता होती है, उस काम को करने की जो हमारी कैपेबिलिटी होती है, उसको कहा जाता है क्या, ऊर्जा। तो यहाँ पर देखिए, energy is the ability to perform work, मतलब कार्य करने की क्षमता की अगर हम बात करें तो उसको क्या कहते हैं आप, ऊर्जा कहते हैं। ठीक है। इसके अलावा जो law of conservation of energy कहलाता है, जो ऊर्जा का संरक्षण का नियम कहलाता है कि ना ऊर्जा को निर्माण किया जा सकता है, ना उसको हम खत्म कर सकते हैं, ना उसको विनाश हो सकता है। वो एक तरीके से दूसरे तरीके में जो है क्या हो सकती है, संक्रमणशील हो सकती है, मतलब ट्रांसफॉर्म हो सकती है। मतलब energy can neither be created nor be destroy. जैसे कि आप बोल पा रहे हैं तो बोल पा रहे हैं तो इसमें भी energy लग रही है, लेकिन ये energy कहाँ से आई है, तो जो हमने फूड खाया है उससे आई है। वो फूड जो बना है वो कैसे बना है, तो फोटोसिंथेसिस के प्रोसेस से बना है, सन के अंदर इसके प्रोसेस से बना है। सन से जो energy आ रही है वो भी किसी ना किसी energy से बनी है। तो सारी ऊर्जाएं जो हैं एक ऊर्जा से दूसरी ऊर्जा में बदलती रहती हैं और बदलने के बाद वो जो है ट्रांसफॉर्म होकर दूसरे में पहुंच जाती हैं। तो इसलिए कहा जाता है ना ऊर्जा का निर्माण होता है, ना उसका क्रिएशन होता है, ना उसका डिस्ट्रक्शन होता है, ना उसका विनाश होता है। वो एक तरीके से दूसरे तरीके में जाती रहती है। तो energy can neither be created nor be destroy, ये भी पता है। It can be transformed from one kind to another, एक तरीके से दूसरे तरीके में बदलती रहती है। अब देखा जाए तो यूनिट क्या होती है energy की, तो energy की यूनिट वर्क जैसी ही होती है। जैसे हम वर्क की यूनिट क्या लिख रहे थे, कार्य की यूनिट क्या लिख रहे थे, इकाई क्या लिख रहे थे, तो जूल लिखते थे हम। वैसे ही आप याद रखेंगे energy के अंदर भी आप जूल ही लिखेंगे।
क्या लिखेंगे? जूल लिखेंगे। तो इसकी यूनिट भी प्रेस्कॉट जूल्स के नाम पर, जेम्स प्रेस्कॉट जूल के नाम पर इसकी भी रहेगी। और energy is found in many thing, thus there are different types of energy. अलग अलग तरीकों में अलग अलग तरह की ऊर्जा होती है। जैसे हम बोलते हैं सौर ऊर्जा, पवन ऊर्जा, विंड energy, सोलार energy, आपका chemical energy, ऐसे बहुत सारी तरह की electrical energy, wind energy, hydro hydroelectricity या हाइड्रल energy, ये सारे टर्म्स हम यूज़ करते हैं। तो अलग अलग तरह की ऊर्जाएं होती हैं, तो उनको ही समझने की कोशिश करेंगे आज के सेशन में। इसमें आपको यांत्रिक ऊर्जा, उसके दो प्रकार जो है आपको समझने आएंगे, मतलब मैकेनिकल energy के दो टाइप्स जो हमको देखने हैं, जिसमें आपका एक होता है potential energy, जिसको क्या कहा जाता है, स्थानिक ऊर्जा, और एक होता है kinetic energy, जिसको गतिज ऊर्जा कहा जाता है। इसके ऊपर हमारी अच्छे से बात होगी। तो देखा जाए तो इसमें अगर हम बात करें तो भाई ऊर्जा कितने प्रकार की होती है, तो यहाँ पर हमने लिखा हुआ है कि ऊर्जा के जो फॉर्म्स हैं, इसके प्रकार हैं वो कितने हैं। तो ऊर्जा के प्रकार में ऑल फॉर्म्स ऑफ energy या तो काइनेटिक होगी या तो पोटेंशियल होगी, या तो गतिज होगी या तो स्थानिक होगी या स्थैतिक होगी। तो ये क्या होता है, तो kinetic energy मतलब कि किसी के अंदर भी energy हो, किस चीज़ के कारण, मोशन के कारण, अगर उसमें गति उत्पन्न हो रही हो तो उसके अंदर जो ऊर्जा होगी वो होगी kinetic energy. और जब कोई चीज़ कैसी हो, रेस्ट पर हो, स्टेशनरी हो, किसी स्थान पर कांस्टेंट बनी हुई हो, स्थानिक है, तो उसको potential energy कहा जाता है। तो कोई भी तरह की ऊर्जा है यही दो मिलेंगी, या तो वो रेस्ट पे होगी या तो मोशन में होगी। तो इस तरीके से हम दो ही तरह की एनर्जीज को देखते हैं। The energy in motion is known as kinetic, whereas potential energy is the energy stored in an object and measured by the amount of work done, कि वो कितना अमाउंट का वर्क डन कर सकती है। ऐसा ही यूनिट मैं आपको ऑलरेडी बता चुका हूँ। ये जेम्स प्रेस्कॉट जूल के नाम पर हमने इसको energy की यूनिट को भी जूल रखा, वर्क की यूनिट को भी जूल रखा, दोनों में फॉर्मूले सेम होते हैं। अब देखा जाए तो इससे एक कॉन्सेप्ट आता है जिसको कहा जाता है मैकेनिकल energy, जिसको हिंदी में कहा जाता है यांत्रिक ऊर्जा। अब देखा जाए तो यांत्रिक ऊर्जा क्या होती है, तो हमेशा जो आपकी मैकेनिकल energy है वो potential energy plus kinetic energy होती है। अभी आपने पढ़ा कि हर ऊर्जा क्या रहेगी, या तो काइनेटिक रहेगी या तो फिर पोटेंशियल रहेगी, मतलब स्थैतिक ऊर्जा होगी या फिर गतिज होगी। स्थानिक होगी, किसी स्थान पर रहने पर जो ऊर्जा होगी वो स्थानिक हो जाएगी, पोटेंशियल हो जाएगी, या फिर चलती हुई कोई चीज़ है, गति में है तो आपकी काइनेटिक होगी। तो जब इन दोनों का सम कर दिया जाता है तो उसको क्या कहते हैं, मैकेनिकल energy. मैकेनिकल का मतलब यांत्रिक ऊर्जा होता है। तो यांत्रिक ऊर्जा जो होती है हमेशा इन दोनों का मिला जुला संयोग होता है। जैसे कि आपके घर में पानी की टंकी होगी। अब जो वाटर ओवरहेड टैंक्स होते हैं इन ओवरहेड टैंक्स की बात करें तो ये आपके घर के छत पे होते हैं। बेसिकली उसको आपको पानी को ऊपर पहुंचाने के लिए किसका यूज़ करते हैं आप? मोटर्स का यूज़ करते हैं। तो वो जो मोटर होती है वो करती क्या है? वो चलती है इलेक्ट्रिसिटी से। तो वो करती है इलेक्ट्रिकल energy को, इलेक्ट्रिसिटी को, इलेक्ट्रिकल energy को मैकेनिकल energy में बदल देती है। मैकेनिकल energy में बदलती है। मतलब आप वो पानी नीचे से ऊपर भी ले जा सकते थे, लेकिन आपने मोटर चलाई, मोटर ने इलेक्ट्रिसिटी का यूज़ किया और उस energy से उस पानी को ऊपर पहुंचा दिया। तो जब पानी ऊपर गया तो रेस्ट में हो गया, लेकिन जब पानी जा रहा था तो उसमें क्या थी? मोशन था। तो बेसिकली यहाँ पर दोनों ही चीज़ें आ गई, कुछ समय पोटेंशियल होगा, कुछ समय काइनेटिक होगा। तो इन सारी चीज़ को कंबाइनली क्या बोल देते हैं आप? मैकेनिकल, या फिर हिंदी में इन्हीं को बोल देते हैं यांत्रिक। तो जब भी आप कोई काम कर रहे होते हैं या कोई भी चीज़ होती है तो ह्यूमंस के द्वारा क्या होता है, वो मैकेनिकल वर्क होता है, यांत्रिक होता है। अब जैसे देखा जाए तो आपकी यांत्रिक ऊर्जा को बचाने के लिए आपने अलग-अलग डिवाइसेस बनाए हुए हैं, अलग-अलग उपकरण बनाए हुए हैं। तो अलग-अलग उपकरण कैसे बनाए? जैसे पंखा है, फैन है, तो फैन क्या कर रहा है, आपका इलेक्ट्रिकल energy को मैकेनिकल energy में कन्वर्ट कर रहा है। एक तरीके का मैकेनिकल, आप हाथ से भी पंखा हिला सकते थे लेकिन उसमें आपकी ऊर्जा खत्म होती, लेकिन आपने इलेक्ट्रिसिटी को यूज़ किया और उस तरीके से आपने ऊर्जा बना ली। वैसे ही, वैसे तो वो विंड energy में कन्वर्ट हो रहा है, विंड भी जो आपकी पवन ऊर्जा है वो भी तो एक तरीके की मैकेनिकल energy ही है। तो मैकेनिकल energy में दो चीजें होती हैं, काइनेटिक और पोटेंशियल, मतलब उसमें गतिज ऊर्जा भी होगी, स्थानिक ऊर्जा भी होगी। तो देखिए, mechanical energy is the total amount of kinetic energy and potential energy of an object that use to do a specific work. जो भी कोई कार्य करना चाहता है तो उसके अंदर जो भी kinetic energy है, गतिज ऊर्जा है, स्थानिक ऊर्जा है, उन दोनों को जब आपने जोड़ दिया तो उससे आपका क्या बन गया, तो उससे बन गई आपकी यांत्रिक ऊर्जा। Mechanical energy can also be defined as the energy of an element to due to its position और मोशन और बोथ। मतलब किसी भी चीज के अंदर उसके स्थान से जुड़ी हुई या उसकी गति से जुड़ी हुई या दोनों से जुड़ी हुई जो होती है उसको आप क्या कह देते हैं, मैकेनिकल energy. मतलब मैकेनिकल energy को ही आप क्या कहते हैं, यांत्रिक ऊर्जा कहते हैं। अब देखा जाए तो यहाँ पर मैकेनिकल energy क्या होती है, तो potential energy on of object due to its position and kinetic energy is due to its motion. तो ये हम बार बार कह रहे हैं, पोजीशन मतलब स्थान से, मोशन मतलब गति से। तो गतिज ऊर्जा और स्थानिक ऊर्जा को जब हम मिला रहे हैं तो उनसे ही क्या हो जा रहा है, तो उससे ही आपका मैकेनिकल energy बन जा रही है। अब देखा जाए तो इसके दो फॉर्मूले पढ़े जाते हैं, एक होता है potential energy, एक होती है kinetic energy, स्थानिक ऊर्जा और गतिज ऊर्जा। तो potential energy का फॉर्मूला होता है एम जी एच, ये ध्यान से याद रख लीजिए। और kinetic energy, गतिज ऊर्जा का क्या होता है, हाफ एम वी स्क्वायर। अब इसमें क्या होता है, ये चीज ध्यान से देखिए। एम का मतलब क्या है, तो मास है, द्रव्यमान है। इसके बाद अगर हम बात करें जी का मतलब क्या है, तो एक्सेलरेशन, त्वरण है, किसके कारण? तो गुरुत्वाकर्षण के कारण, एक्सेलरेशन ड्यू टू ग्रेविटी। और एच का मतलब क्या है? हाइट है, ऊंचाई है। तो देखा जाए तो ये क्या है? ये है आपकी स्थानिक ऊर्जा। स्थानिक मतलब पोटेंशियल से जुड़ी हुई जो है उसकी बात करते हैं हम। तो potential energy मतलब जो किसी चीज की पोजीशन के कारण किसी में हो। जैसे कि आपके घर में ऊपर पानी गया तो ऊपर पानी पहुंचाने के लिए आपको मोटर का इस्तेमाल करना पड़ा, आपने मोटर चलाई, आपकी घर की टंकी भर गई। लेकिन जब आपको ऊपर से नीचे पानी लाना हो तो आप क्या करते हैं, घर का कोई भी टैप का टैप खोलेंगे, नल खोलेंगे तो पानी आ जाएगा। तब आपको मोटर की जरूरत नहीं होती क्योंकि आपने उसमें एक energy स्टोर कर दी है और स्टोर उसकी हाइट के फॉर्म में। तो हर चीज़ के अंदर मास है, acceleration due to gravity earth पर हर जगह लग रही है और जी भी आज एच हाइट देने पे हो गया। तो ये पूरी चीज़ को आप क्या कहते हैं, potential energy. अब एम जी एच की बात करें तो एम का मतलब किलोग्राम, जी का मतलब मीटर पर सेकेंड स्क्वायर और एच का मतलब हाइट। तो ये पूरी की पूरी चीज़ जो होती है इसी को आप न्यूटन मीटर कहते हैं। और जब आप वर्क पढ़ रहे थे तो वर्क में मैंने आपको बताया था फोर्स इनटू डिस्प्लेसमेंट, फोर्स की यूनिट न्यूटन, डिस्प्लेसमेंट की मीटर, तो ये न्यूटन मीटर होती है। तो यहाँ पर भी आपको न्यूटन मीटर मिल रही है, इसलिए energy को भी आप क्या कह देते हैं, energy की यूनिट भी आपकी जूल है। तो इसलिए ऊर्जा की और कार्य की दोनों की ही इकाइयां क्या होती हैं, जूल होती हैं। अगर हम इस फॉर्मूले से बात करें तो इसमें एम क्या है, तो यहाँ मास है मतलब द्रव्यमान है, और वी क्या है, वेलोसिटी है मतलब वेग है। तो अगर हम इसके फॉर्मूले की बात करें तो मास का तो क्या हो गया, केजी हो गया, वेलोसिटी का क्या हो गया, मीटर पर सेकेंड हो गया, लेकिन यहाँ पर v का स्क्वायर है तो ये भी आपको स्क्वायर करना पड़ेगा, तो kg metre square per second square. तो यहाँ पर भी kg metre square per second square, यहाँ पर भी kg metre per second square, तो इसकी भी यूनिट क्या बन गई, जूल बन गई। तो दोनों ही चीज़ जो होती हैं वो आपकी साथ में होती हैं, मतलब दोनों की ही जूल होती है। अब potential energy of an object is zero when it is in the movement. अब किसी भी चीज़ के अंदर अगर वो स्थान के कारण है, पोजीशन के कारण है, तो potential energy होती है किसी स्थान के कारण। लेकिन अगर वो जब potential energy जीरो हो जाती है जब कोई चीज़ मूव कर रही होती है, क्योंकि किसी के स्थान के कारण, किसी की पोजीशन के कारण किसी में कोई energy आई है, तो वो energy क्या है, वो पोटेंशियल है। लेकिन अगर वो चलने लगी, अगर उसके अंदर मूवमेंट आ गया, तो मूवमेंट आने पर उसके अंदर कौन सी ऊर्जा हो गई, गतिज ऊर्जा हो गई, मतलब उसके अंदर kinetic energy हो गई। And kinetic energy zero when object is in rest. अब दोनों ही तो बात है, अगर kinetic energy किसी के अंदर जीरो है तो मतलब कि क्या है, वो ऑब्जेक्ट रेस्ट पर है। potential energy किसी की जीरो है मतलब वो ऑब्जेक्ट क्या है, उस ऑब्जेक्ट के अंदर जो है मोशन है। तो मतलब जब पोटेंशियल जीरो होगा पोटेंशियल जीरो होगा तो वो चीज़ के अंदर kinetic energy होगी, और जब किसी की kinetic energy जीरो होगी तो उसके अंदर potential energy जरूर होगी। इसलिए मैकेनिकल energy हमेशा इन दोनों का सम होकर चलता है। देखते हैं ये कैसे चलता है। तो देखा जाए तो आपने क्या किया, किसी कार को यहाँ पहुंचा दिया। अब इस कार को यहाँ पहुंचाने में क्या हुआ था, मूवमेंट हुआ था। आपने इसके अंदर हाफ एम वी स्क्वायर लगाया होगा। हाफ एम वी स्क्वायर का मतलब इसको हमने kinetic energy दी होगी, इसको हमने गतिज ऊर्जा दी होगी, और गतिज ऊर्जा में मास तो इसके पास है, वेलोसिटी मतलब कुछ ना कुछ वेग से हमने यहाँ पहुंचा दिया। मतलब हमने जब इसमें ऊर्जा लगाई तो इसमें ऊर्जा जाकर स्टोर हो गई। अब इस हाइट से अगर ये गाड़ी स्टार्ट भी ना करें तो ये आसानी से नीचे आ सकती है, क्योंकि इसके अंदर एक energy आ गई है, वो क्या है, एम जी एच। अब एम जी एच का मतलब क्या है, इसको कुछ ना कुछ तो हाइट मिल गई है, इसका मास तो है, और एक्सेलरेशन ड्यू टू ग्रेविटी हर चीज़ को ज़मीन की तरफ खींचती है, तो एम जी एच इसकी energy कितनी हो जाएगी, इसके अंदर potential energy होगी। लेकिन अगर हम यहाँ पूछें कि इस ये ऑब्जेक्ट तो यहाँ हिल ही नहीं रहा है, इसकी वेलोसिटी कितनी है, वेलोसिटी तो इसकी ज़ीरो है। तो अगर इसकी वेलोसिटी ज़ीरो हो गई तो वेलोसिटी ज़ीरो होने पर इसकी kinetic energy क्या होगी, इसकी ज़ीरो हो जाएगी। तो इस पॉइंट पर क्या होगा, इस पॉइंट पर पहुंचने पर इसकी potential energy तो होगी लेकिन kinetic energy ज़ीरो हो जाएगी। लेकिन यही चीज़ को हमने नीचे ला दिया तो जैसे ही ये चलना चालू होगी तो इसमें वेलोसिटी आने लगेगी, तो ये रेस्ट पे तो रहेगी नहीं, अपने एकदम स्थिर अवस्था में तो रहेगी नहीं, क्योंकि रेस्ट से ये मोशन में आने लगी, और जैसे ही ये मोशन में आएगी तो इसमें kinetic energy आ जाएगी। और कभी कोई चीज़ चल रही होती है तो उसमें कौन सी energy नहीं होती, पोटेंशियल नहीं होती है, उसमें काइनेटिक आ जाती है। तो इस तरीके से ये काम करता है। तो यहाँ पर हम जो बात कर रहे थे कि भाई मैकेनिकल energy हमेशा क्या होती है, तो half M V square plus M G H. M क्या है तो मास है, वी क्या है वेलोसिटी है, जी क्या है एक्सेलरेशन ड्यू टू ग्रेविटी, और एच हाइट होती है। तो हमेशा आप इनको साथ में ही लिखेंगे, half M V square plus M G H, ये हमेशा मैकेनिकल energy के इक्वल रहेगा। और मैकेनिकल energy की भी यूनिट क्या रहेगी, जूल रहेगी। तो ये बात समझ में आ गई आपको। इसके बाद अगर हम बात करें kinetic energy, अब kinetic energy किसके कारण होता है, तो इसी को मैंने बताया था, इसी को बोलते हैं गतिज ऊर्जा। तो गतिज ऊर्जा मतलब किसी चीज में गति होगी। The energy possessed by object due to its motion, जब किसी के अंदर क्या हो, गति के कारण किसी के अंदर कोई ऊर्जा उत्पन्न हो तो उसको गतिज ऊर्जा कहते हैं। और kinetic energy of an object because of its motion और the energy gain by an object from the state of rest और टू मोशन, कि किसी भी चीज के अंदर इतनी ऊर्जा आ गई है कि वो मोशन करने लगे तो उसको आप क्या कह देंगे, kinetic energy कह देंगे। इसका फॉर्मूला मैं आपको बता ही चुका हूँ, हाफ एम वी स्क्वायर होता है, एम का मतलब मास, वी का वेलोसिटी। और kinetic energy क्या है, एक तरीके की स्केलर क्वांटिटी है। अब energy की भी बात करें तो क्या है, ऊर्जा भी क्या है आपकी, एक अदिश राशि है, ये भी एक अदिश राशि है ये स्केलर क्वांटिटी, इसको भी डायरेक्शन से मतलब नहीं होता, ऊर्जा आप दिशा बदलने से ऊर्जा में चेंजेस नहीं आते हैं। तो यहाँ पर जो है एसआई यूनिट जो है जूल की, which is equals to one K G metre square per second square. ये मैं बता ही चुका हूँ पहले ही कि भाई हाफ एम वी स्क्वायर है, तो मास का मतलब क्या, के जी, वी का मतलब क्या, मीटर पर सेकेंड, और मीटर पर सेकेंड का स्क्वायर करना पड़ेगा आपको। तो यहाँ पर ये हो जाएगा M square plus second square, ये सेकेंड ऊपर चला गया तो ये हो जाएगा K G metre square second inverse square. तो ये होता है। इसके अलावा आपसे पूछ लिया जाए किसी CGS unit of kinetic energy क्या होती है, तो इसको अर्ग से बताते हैं। ये एक इंपॉर्टेंट चीज़ है जो याद रखेंगे आप। अब देखा जाए तो क्या होता है कि किसी भी चीज़ में जैसे आप किसी हाइट से बॉल को फेंकेंगे तो ये बॉल नीचे चली जाएगी, लेकिन नीचे जाकर आप बॉल को छोड़ेंगे तो वो नीचे ही जाएगी, ऊपर तो नहीं जाएगी, क्योंकि इसके अंदर कौन सी energy है, potential energy है। तो ये potential energy ट्रांसफॉर्म हो जाती है किसमें, kinetic energy. जैसे ही आप छोड़ेंगे तो इसके अंदर क्या आ जाएगा, मोशन आ जाएगा, ये गति करने लगेगी। तो गति करने पर कौन सी ऊर्जा आ जाएगी उसके अंदर, गति करने पर उस पर kinetic energy आ जाएगी। अब अगर हम बात करें जैसे ये बॉल है, तो इस बॉल का टॉप पर क्या है, इसमें है potential energy. जैसे जैसे ये धीरे आएगी तो यहाँ पर ये चलती रहेगी और जहाँ ये रेस्ट पे आ गई तो रेस्ट पे आने पर यहाँ पर इसकी kinetic energy वापस से जीरो हो जाएगी। अब ball at the bottom of the hill which is not rolling has neither potential और kinetic energy. यहाँ पर आने के बाद इसकी सारी ऊर्जा खत्म हो गई। यहाँ पर ना इसमें पोटेंशियल है क्योंकि इसकी हाइट क्या हो गई, हाइट जीरो हो गई। और एम जी एच में क्या चाहिए आपको, एच भी तो चाहिए। यहाँ एम जी एच क्या था, तो एम जी एच यहाँ पर मैक्सिमम था, हाइट यहाँ मैक्सिमम थी, हाइट यहाँ पर मिनिमम है। तो इसलिए आपने किसी पानी की टंकी में पानी चढ़ा दिया, उसके बाद वो पानी नीचे आ गया तो ऊपर नहीं जाएगा, उसको ऊपर भेजने के लिए फिर मोटर का या आपको अपनी मैकेनिकल energy का यूज़ करना पड़ेगा। तो ये बात समझ में आ गई आपको कि यहाँ पर आप लगा रहे हैं kinetic energy, यहाँ पहुंचने पे आ गई आपके पास potential energy. इस potential energy को आपने यूज़ कर लिया, यहाँ आने पर आपकी energy जीरो हो जाएगी। इसके बाद जो है क्या होता है, जब कोई चीज़ एकदम हाइट पर पहुंचती है तो उसकी क्या हो जाती है, मैक्सिमम potential energy हो जाती है। मैक्सिमम क्या होती है, potential energy होती है, मतलब अधिकतम गतिज स्थानिक ऊर्जा हो जाती है उसमें, कहाँ पर, जितना ऊंचाई पर हो। और जब वो एकदम नीचे आती है तो वहाँ पर मिनिमम हो जाती है क्योंकि हाइट ज़ीरो हो जाती है। वहीं पे अगर हम बात करें तो ये जो है potential energy, जैसे ही ये चीज़ मूवमेंट में आने लगती है तो potential energy किस में कन्वर्ट हो जाती है, kinetic energy में, गतिज ऊर्जा में बदलती है, क्योंकि ये चीज़ क्या होने लगी, ये चीज़ जो है मोशन में आ गई।
इसके अलावा जैसे आप कोई बॉल हो या कोई सामान हो, जब आप ऊपर फेंकेंगे तो आपको ऊर्जा लगानी पड़ेगी। तो जैसे ही ऊपर जा रहा है तो ऊर्जा लगानी पड़ेगी, लेकिन ऊपर से नीचे फेंकने में क्या ऊर्जा लगानी पड़ेगी? energy लगानी पड़ेगी? नहीं। क्यों नहीं लगानी पड़ेगी? क्योंकि ऊपर जाने पर इसमें पहुंच गई है क्या, इसके अंदर आ गई है potential energy. तो ये भी एक इंपॉर्टेंट चीज़ है। अब देखा जाए तो आपसे ऐसा क्वेश्चन पूछा जा सकता है कि बताइए write an expression for kinetic energy of an object, किसी भी वस्तु की गतिज ऊर्जा को दर्शाइए। तो कैसे दर्शाओगे आप? तो इसमें बताओगे इसको हाफ एम वी स्क्वायर से बताते हैं। इसमें एम क्या है तो इसका द्रव्यमान है, वी क्या है तो इसका वेग है। तो इस तरीके से आपको रिप्रेजेंट करना पड़ेगा। If a body mass is moving with a some velocity, लेकिन उसकी फिर क्या होगी, जो आपकी किसी वेलोसिटी से वो चल रही होगी, तो यहाँ पर आप एक्सप्रेशन देंगे E K is equals to half M V square, उसकी यूनिट जूल होती है। इसके बाद जो है ये क्वेश्चन आप लोग ट्राई करेंगे, यहाँ पर मैंने दिया हुआ है फॉर्मूला, आपको पता है हाफ एम वी स्क्वायर। तो इसका आंसर मुझे आप कमेंट सेक्शन में देंगे, इसका सॉल्यूशन मैं नेक्स्ट लेक्चर में आपको बता दूंगा। तो the kinetic energy of an object of a mass m moving with a velocity 5 metre per second 25 joules, what will be its kinetic energy जो है when its velocity is doubled, और what will be its kinetic energy when its velocity is increase 3 times. तो इसका आंसर जो है आपको मुझे करना है, तो इसका आंसर ज़रूर करिए। इसके अलावा जो है आगे बढ़ते हैं, इसका आंसर, इसका स्क्रीनशॉट ज़रूर ले लीजिए और एक बार ट्राई करिएगा और कमेंट सेक्शन में इसकी कोशिश करनी है आपको। इसके बाद अगर हम बात करें तो दूसरे तरह की energy होती है जो हम बात कर रहे थे, इसी को स्थानिक ऊर्जा या potential energy कहते हैं, किसी भी चीज़ की पोजीशन के कारण। तो इसमें एग्जाम्पल हमने स्प्रिंग का लिया है। जैसे आपने स्प्रिंग दबाई तो स्प्रिंग दबाने पे वो दब गई, उसके अंदर क्या energy स्टोर हो गई, उसके अंदर हो गई potential energy स्टोर। जैसे ही आप छोड़ेंगे वो आगे की तरफ बढ़ेगी। Similarly, in a case of a spring, when it displaced from its equilibrium position, it gains some amount of energy, which we observe in the form of stress. तो we can define potential energy as a form of energy. हम बोल सकते हैं कि स्थानिक ऊर्जा किसी के अंदर भी ऊर्जा है जो कि क्या है, उसकी पोजीशन या स्टेट के अंदर उसकी स्थिति को बदलने पर जो चीज़ उसके अंदर उत्पन्न होती है उसको कहा जाता है potential energy. इसका बहुत अच्छा एग्जाम्पल मैं आपको दूंगा। बचपन में आपने छोटी-छोटी कार्स आती थी, उनमें चाबियां होती थी, उनको आप भरते थे तो क्या होता था, जितनी चाबियां भरी जाती थी उतनी कार चलती थी। तो वहां हम क्या स्टोर कर रहे होते थे, उसमें potential energy ही तो स्टोर कर रहे होते थे। तो potential energy का जो है फॉर्मूला मैंने आपको बताया, इसमें तीन चीजें होती हैं, एम जी एच, एम का मतलब मास, जी का मतलब एक्सेलरेशन ड्यू टू ग्रेविटी और एच का मतलब होता है हाइट। इसके अलावा कुछ अलग-अलग तरह की ऊर्जाएं होती हैं, इनके बारे में भी बात कर लेते हैं। फॉर्म्स ऑफ energy, कौन-कौन की तरह की ऊर्जा होती है। जैसे कि आपकी बात करें मैकेनिकल energy, जिसको कहा जाता है यांत्रिक ऊर्जा।
क्या कहा जाता है? यांत्रिक ऊर्जा। तो मैकेनिकल energy मैंने बताया या तो किसी चीज़ में क्या हो, पोटेंशियल हो, या किसी चीज़ के अंदर वेलोसिटी हो, मतलब वो चल रही हो या रुकी हुई हो, तो उसके अंदर यांत्रिक ऊर्जा होगी। न्यूक्लियर energy, न्यूक्लियर फिजन, जैसे कि आपका अर्थ के कोर में जो हो रहा है वो आपका नाभिकीय विखंडन हो रहा है, न्यूक्लियर फिजन हो रहा है, तो न्यूक्लियर energy नाभिकीय ऊर्जा भी है। chemical energy जैसे बैटरियों का जलना, आपकी माचिस का जलना। इलेक्ट्रिकल energy जैसे लाइटनिंग होना, पावर लाइंस होना। इलेक्ट्रोमैग्नेटिक energy जो है आपकी रेडियो वेव्स, जो आप टीवी देख पा रहे हैं, रेडियो वेव्स सुन पा रहे हैं। thermal energy ये जो है उष्मा ऊर्जा होती है, जैसे कोई चीज़ का पिघलना। तो ये अलग अलग तरह की आप एनर्जीज बता सकते हैं। तो इस तरीके से मेनली आपको दो energy पे फोकस करना है, एक मैकेनिकल और आपकी एक होती है पोटेंशियल और आपका काइनेटिक। तो ये मेन चीज़ है जो आपने समझी आज की क्लास में। इसके अलावा जो है ये अलग अलग टाइप्स हैं, किसी के अंदर हीट है तो thermal energy, किसी के अंदर कोई रिएक्शन जैसे सन के अंदर क्या हो रहा है तो न्यूक्लियर फ्यूजन हो रहा है, नाभिकीय संयोजन हो रहा है वहाँ पे, तो ये जो है आपका वहाँ पे फ्यूजन की बात कर रहे हैं, यहाँ विखंडन की बात कर रहे हैं। तो ये अलग अलग तरह की एनर्जीज हो सकती हैं, इनके टाइप्स आप इस तरीके से बता सकते हैं। इसके अलावा आज के कुछ क्वेश्चन हैं, इनको जरूर ट्राई करना है आपको। तो देखते हैं आज के कौन कौन से क्वेश्चन है। Object in motion possess energy and can do work, this energy is called. गतिमान वस्तुओं में ऊर्जा होती है और वे कार्य कर सकती हैं, इस ऊर्जा को क्या कहलाती है? सौर ऊर्जा, तापीय ऊर्जा, संभावित ऊर्जा या गतिज ऊर्जा। तो ये आपको बताना है। इसके बाद नेक्स्ट है the sum of kinetic energy and potential energy, गतिज ऊर्जा और स्थितिज ऊर्जा के योग को क्या कहते हैं आप? तो ये तो बहुत ही आसान क्वेश्चन है, बता सकते हैं आप। इसके बाद what are the various factors affecting kinetic energy, kinetic energy को, गतिज ऊर्जा को क्या प्रभावित करता है? द्रव्यमान, गति, वेग या उपरोक्त सभी। इसके बाद बताना है if a speed of a car becomes two times it kinetic energy becomes, अगर यदि कार की गति दो गुना हो जाती है तो उसकी गतिज ऊर्जा कितनी होगी? चार गुना, आठ गुना, सोलह गुना या बारह गुना। इसके बाद है a car is accelerated on a levelled road and attains a velocity four time of initial velocity, मतलब एक कार समतल सड़क पर त्वरित की जाती है और अपने प्रारंभिक वेग से चार गुना वेग प्राप्त करती है। इस प्रक्रिया में कार की स्थितिज ऊर्जा बताइए। तो initial velocity in this process potential energy क्या होगी? चेंज हो जाएगी, दो गुना हो जाएगी, चार गुना हो जाएगी या सोलह गुना हो जाएगी। तो इसका आंसर मुझे आपको करना है। इसके अलावा कोई भी डाउट्स हैं, किसी भी तरह से चीज़ें हैं तो उसको आप कन्वे कर सकते हैं, सोशल मीडिया हैंडल्स पे मुझसे जुड़ सकते हैं, क्वेश्चन पूछ सकते हैं, पीडीएफ ले सकते हैं। तो ये चीज़ जो भी लगेगी आप कमेंट सेक्शन में मुझे बताएंगे। इसके अलावा जो है हम इसके बाद जो है energy के ऊपर जो है हमारी बात हो गई है, हम पावर के ऊपर नेक्स्ट सेशन में बात करेंगे। इसके जो कुछ न्यूमेरिकल्स हैं जो मैंने आपको दिए हैं उनको ज़रूर ट्राई करिएगा। कमेंट सेक्शन में आपके आंसर्स वेलकम रहेंगे। तो thank you very much for watching this, have a great day.
Study IQ IAS, अब तैयारी हुई अफोर्डेबल।